लखीमपुरखीरी मौजूदा सरकार में पत्रकारों पर हमले थमने का नाम नहीं ले रहे, जिसमें एक बार फिर उत्तर प्रदेश के जिला लखीमपुरखीरी के तहसील पलिया कला में पत्रकार पर जानलेवा हमला किया गया। बताया जा रहा है कि भारत नेपाल सीमा पर सुरक्षा एजेंसियों की नाक के नीचे हो रही तस्करी को लेकर पीड़ित पत्रकार लगातार खबरें प्रकाशित कर रहा था, जिसको लेकर तस्कर काफी क्रोधित थे और उनका आए दिन जान से मारने की धमकी भी देते थे, जिसके चलते कुछ तस्करों ने पीड़ित पत्रकार पर जानलेवा हमला कर गंभीर रूप से घायल कर दिया। पलिया निवासी रुपेश गुप्ता उर्फ बाबा, जो कि पलिया का निवासी है, जिसको तथाकथित तस्करों ने रंगरेजान नई टंकी के समीप सुनसान रोड पर रोककर करीब आधा दर्जन लोगों ने धारदार चीज से हमला कर दिया। इसी बीच चीख पुकार सुनकर मौके पर कुछ लोगों की आने की आवाज सुनकर तथाकथित तस्करों ने पत्रकार को अधमरा कर छोड़कर फरार हो गई। वहीं मौके पर पहुंचे लोगों ने किसी तरीके से घायल पत्रकार की खबर थाने में दी और नगर के पत्रकारों को भी सूचना मिली। वहीं थाने पहुंचकर सभी पत्रकारों ने घायल पत्रकार को पुलिस की मदद से CSC पहुंचाया, जहां पर इलाज में गंभीर चोटें आई हुई हैं, जिसकी मेडिकल रिपोर्ट पलिया थाने में देते हुए लिखित शिकायत पत्र भी थाने में देकर सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग की। इसी बीच पत्रकार संघ के लोगों ने लगातार तथाकथित तस्करों द्वारा हो रहे हमले की निंदा करते हुए सभी उच्चाधिकारियों को फोन कर अवगत कराया। वहीं रात के करीब 11 बजे सभी पत्रकारों ने आपात बैठक रखी और जिन तथाकथित तस्करों ने हमला करवाया या किया है, उन पर सख्त से सख्त प्रशासन की तरफ से कार्रवाई की जाए। वहीं घायल रुपेश गुप्ता उर्फ बाबा ने कई तथाकथित तस्करों के नामों को उजागर करते हुए लोगों की पहचान बताई, जिस पर पलिया के क्राइम इंस्पेक्टर ने आश्वासन दिया कि जिस किसी ने भी पत्रकार के साथ इस कृत्य हरकत को अंजाम दिया है, उसको कतई भी बख्शा नहीं जाएगा। जिला लखीमपुरखीरी ब्यूरो चीफ तौहीद खान की रिपोर्ट।
मामला कुछ नहीं था, जो है भैया बॉर्डर की तस्करी छापता रहता हूँ मैं, एक जो छोटा छोटा सा जर्नलिस्ट हूँ बॉर्डर का, खबरें आती जाती रहती हैं। उसमें जो है जितने बॉर्डर के जो है धंधेबाज जो है तथाकथित लोग हैं, तो वो सब जो है परेशान होते हैं। उसमें जो है प्रशासन की हर जगह की भूमिका जो है इन्वॉल्व है। अब उन्होंने आज संगठित होकर के जो है मौका देखा तो जो है मैं वहाँ से बॉर्डर से आ रहा था, मैं अपने जो है बहनों के वहाँ गया, बैठने के बाद में उन्होंने पूरा जो है हमको बात किया। बात करने के बाद जैसे ही बाहर निकले वैसे ही मेरे ऊपर हमला कर दिया।
कौन लोग थे वो लोग?
वो जो है एक जो अरुण गुप्ता था, उसके साथ में 4-5 अन्य थे जो बॉर्डर से संगठित जो है रूप से जो है काम करते हैं। यहाँ के जो पुलिस और प्रशासन के सहयोग से सब काम होता है।
आपने इसकी कोई शिकायत की बेटा? इसकी शिकायत आपने
इससे पहले ऐसी कोई जानकारी नहीं थी, लेकिन आज जो है हमेशा डराते धमकाते रहते थे, तो मैंने कभी उस चीज़ को
आज आपने शिकायत की इस मामले की?
हाँ बिल्कुल जो है मैंने एप्लीकेशन यहाँ पे दी है। और जो यहाँ पे जो है हमारा पुलिस प्रशासन जो है कोई मौजूद नहीं है, ना मुंशी मौजूद है, ना कोतवाल मौजूद है, कोई सुनने वाला नहीं है।
नमस्कार, मैं हूं अंशु शर्मा और हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। ऐसे ही बाकी वीडियो देखने के लिए देखते रहिए the Indian samachar और वीडियोस पसंद आने पर हमारे चैनल the Indian samachar को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।